हे दोस्तो अगर आप एक music lover हैं और आप एक ऐसे headphone को ढूंड रहे हैं जिसमें की काफी अच्छा आपको sound quality में ले और खास करके noise cancellation का जो feature होता है वो आपको अच्छे तरीके से काम करें उस headphone में दोस्तो मैं आपके लिए एक यहाँ पर नया headphone लेकर आया हूँ जो कि यहाँ पर इंडिया में available नहीं है लेकिं दोस्तो यकीन मानिए इस headphone का जो feature है और जैसा इसका प्राइस है उस हिसाफ से जियो इसका यहाँ पर sound quality है दोस्तो मैं आपर आश्चा चकित हो चुका हूँ इसक इसके battery backup को लेकर और खास करके इस headphone का design जो है और इसका feature तो काफी कमाल का है ही तो दोस्तो आज के इस वीडियो फिसोड में हम इसी यहाँ पर headphone के बारे में बात करेंगे और इसका unboxing करेंगे इसका feature के बारे में आपको बताएंगे इसका price कितना है इसे आप कहां से खड़ी स रखते हैं ये शब कुछ मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो फिसोड में तो आप इस वीडियो को लाश्ट तक जरूर देखिएगा तो चलिए देखते हैं है नमस्कार दोस्तों मैं हूँ अभी नब आप देख रहे हैं यहां अभी दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लेगे तो लाइक के साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा और बैल निटिफिकेशन को इनिबल कर देजेगा क्यूंकि मेरे चैनल पर आपको अभी बहुत सारा प्रोडेक्ट का अन्बॉक्शिंग वीडियो देखना है और मैंने पहले भी यहां पर 100 से जाला प्रोडेक्ट का अनबॉक्शिंग कर चुका हूँ अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो जाकर देख सकते हैं मेरे चैनल पर सारे वीडियो अभी लेवल हैं तो चलिए देखते हैं से पहले इसका unboxing देख लेते हैं इसमें आपको क्या क्या मिलता है उसके बाद आपको मैं इस headphone के बारे में बताता हूँ के दूसरे साइड यहां पर ब्लोडियो का ब्रैंडिंग है और पीछे के साइड में इस headphone का कुछ यहां पर इस्पेक्स के बारे में बताया गया है तो तलिए दोस्तो अब इसे ओपन कर लेते हैं यहां पर एक सील लगा मिला था और जैसे आप ओपन करेंगे सबसे पहले दोस जैसे कि देख सकते है रेड कलर का है और यहां पर देख सकते है यह ताइप सी है जी हां दोस्तो आपको इस headphone में टाइप सी का connectivity मिलेगा जो कि काफी आसान हो जाता है यूज करने में आप किदर से भी से लगा सकते है आपको कोई भी प्रोब्लम नहीं होगा उसके बाद दो दोस्तो बॉक्स में देख सकते हैं आपको 3.5 mm audio jack मिल जाता है जिस तरह से अपने headphone को रख सकते हैं और केडी कर सकते हैं उसके बाद दोस्तो बॉक्स में आपको एक मोटा सा user guide मिल जाता है जिसे आप पढ़ सकते हैं विश जरूरत नहीं है तो दोस्तो कुल में आकर दोस्तो बॉक्स में आपको ये सब समान मिल जाता है हेड़फोन का बॉक्स थोड़ा सा यहापर बड़ा आपको मिलता है ये सब समान आपको इसमें मिल जाता है दोस्तो अगर बात करें हेड़फोन का यहापर देख सकते है quality कुछ इस तरह सा है design कुछ इस तरह का है मुझे red color में मिला है उपर देख सकते हैं यहाँ पर turbine लिखा गया है और जो यहाँ पर material यूज किया गया है वो काफी गजब का है दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं इसे आप exist भी कर सकते हैं यहाँ पर 9 points तक आगे पीछे होता है यहाँ आपको दोनों side यहाँ पर मिल जाएगा यहाँ पर देख सकते हैं left और right लिखा गया है दोनों cap पर पहनेंगे आपको कोई भी problem नहीं होगा दोस्तों यहाँ पर design जो काफी अच्छे तरिके से बनाया गया यह metal यहाँ पर दिया गया है और यहाँ भी turbine लिखा गया है यहाँ पर देख सकते हैं cap पर यहाँ पर bloodio का यहाँ पर branding किया गया है और यह sign काफी अच्छे तरीके से कर लेता है इसका जो यहाँ पर sponge दिया गया है काफी अच्छे तरीके कर दिया गया है यहाँ पर देख सकते हैं, आपको एक खास फीचर मिल जाता है, जो noise cancellation का है, इसे आप on करके इसे activate कर सकते हैं, उसके बार दोस्तों देख सकते हैं, यहाँ पर इसी cap में एक charging point मिल जाता है, तो कि टाइप C है, और उसके बार देख सकते हैं, आपको यहाँ पर song को आगे पीछे करने वाला button मिल जाता है, play, pause करने वाला button मिल जाता है, एक mic मिल जाता है, जहाँ दोस्तों इसमें आपको inbuilt mic मिल जाएगा, और यहाँ पर volume up down का button मिल जाता है, दोस्तों काफी अच्छा है, काफी flexible है, और इसे आगर आप पहनेंगे तो आपको कोई भी problem नहीं होगा, दोस् अगर दोस्तों आप इस button को इस तरह से यहाँ पर प्रेस करेंगे, यहाँ पर इस side कर देंगे, तो यह noise cancellation का जो feature है, यह on हो जाएगा, और यहाँ पर आपको जो button मिलता है, उसी साफ अपने music को control कर पाएंगे, तो दोस्तों आपने देख लिया इस headphone का यहाँ पर unboxing, इसके feature का बारे में आपने जान लिया किसमें जो feature दिया गया है, noise cancellation के लिए अलग से, वो काफी अच्छे तरीके से work कर लेता है, दोस्तों अगर आपको पता नहीं है कि noise cancellation क्या होता है, तो दोस्तों आपको बहुत सारे जो noise होता है, उसको आपको disturb कर देता है, अगर आप चाहते है कि बाहर का noise हो रहा है, हला, वो आप खतम कर दें, आप सिर्प यहाँ पर music सुने, तो आप इस headphone को ले सकते हैं, अगर दोस्तों बात करेंगे sound quality, तो वो भी काफी super है, दोस्तों अगर आप यहाँ पर इसका base दे जाता है, अगर आप इसे अपने head में पहनेंगे, तो आप देख सकते हैं, कि किस तरह से ये feet हो जाता है, वैसे अगर दोस्तों आपका head बड़ा होगा, तो आप इसे इस तरह से exact भी कर सकते है, इस तरसे खोल कर और अच्छे तरह से हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं, यह से क्या आप जानते हैं कि इसमें आपको एक अलग से मिल जाता है यह जो 3.5 mm का ओडियो जैक है अगर आप Bluetooth यूज नहीं करेंगे तो डिरेक्टलि आप इसे अपने दोस्तों आपको बता दो अगर आप इसके साथ यहां पर सुनेंगे इस हेड़पोन में स्वांग तो यहां पर कोई बैटरी नहीं लगता है और डियेक्टलि आपके स्मार्टफॉन के बैटरी को यूज करता है और काफी अच्छे तरीके से काम कर लेता है इसमें आपको अच पहनेंगे कितना भी दे आप इसे यूज करेंगे आपको ऐसा नहीं फिल होगा कि आप किसी भारी चीज को कान में पहनें वैसे दोस्तों मेरे पास एक और हेड़पोन यहां पर एवेलेबल है काफी प्रिमियम क्वाल्टी का है शाओमी का है इसका भी प्राइस यहां पर त लेकिन दोस्तों आपको 3000 के रेंज में इसमें आपको Bluetooth मिल जाता है बैटरी इसमें इन बिल्ट है 6-7-8 घंट आप इसमें music सुन पाएंगे design काफी अच्छा है और दोस्तों जहां पर खास करके noise cancellation का feature है वह भी काफी गजब का है दोस्तों अगर आप इसे खरीदना चाते है आपको कोई भी custom charge याने extra charge पे नहीं करना पड़ेगा दोस्तों अगर आप किसी headphone को ढूंड रहे है आपको अच्छा सा headphone चाहिए premium quality का तो आपके लिए best option यह है अगर दोस्तों आपको वीडियो पसंद आ है तो इस वीडियो को like कीजिएगा अपने friend के साथ share कीजिएगा और